नमस्कार दोस्तो गुडीनिंग मैं आपका दोस्त तेविंदर कुमार आश्लक्लूब्रिकेंड गुरू चैनल से जैसा कि आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट टोपिक है इंजन ओट क्यों होता है जी हां इंजन ми इंदर हीत क्यों होता है तो जैसा हम आगे वीडियो बढ़ने से पर दोस्तों ये हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे बेल आइकोन दबाद दीजे क्योंकि आने वाले आगे की वीडियो बहुत ही महत्वूर हैं आपके लिए जी हाँ दोस्तों टायर का जाम होना अगर हमारा टायर जाम है तो इस वज़े से पूरा प्रेशर इंजन पे जाता है तो सबसे पहले हमें ये चेक करना है कहीं हमारा टायर तो जाम नहीं है दोस्तों हमारे इंजन में लगे हुए कॉर्बरेटर की सेटिंग सही होनी चाहिए जिससे की एर वब फ्यूल का मिक्शर सही तरीके से हो जाए और फ्यूल अच्छे से बन हो जाए अगर कॉर्बरेटर की सेटिंग सही नहीं होगी तो ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है उसके लिए आपको मैकेनिक को दिखाना पड़ेगा उसको सेटिंग बराबर कराना पड़ेगा दोस्तों जब हम बहुत देर तक किसी ट्राफिक जाम में फस जाते हैं तो हमारा इंजन हीट होना चालू हो जाता है क्योंकि उस समय हमारा इंजन का स्पीड बहुत स्लो और हमारे गेर बहुत लो हो जाते हैं और गेर को हम बार बार हमें चेंज करना पड़ता है एकसीलेटर देना पड़ता है ब्रेक देना पड़ता है तो उस तर्मियान हमारा आटोमेटिक इंजन धीरे धीरे हीट होना चालो हो जाता है बहुत देर तक हम लोग एर पे गाड़ी चलाते हैं तो इस वज़े से भी हमारा इंजन हीट होता है हमें इंजन ओयल को हमेशा चेक करते रहना चाहिए कि वह अपने सही लेयर तक है या नहीं अगर नहीं है तो हमें इंजन ओयल रिफिल करा लेना चाहिए जी हाँ दोस्तों आप में सही सुना क्योंकि बहुत सारे हमारे engine oil manufacturer भाई हमें ये पूछते हैं कि सर जादा तर लोग हमारे oil पे complain करते हैं कि ये oil डाला तो हमारा engine गरम होने लगा है लेकिन ऐसा कुछ नहीं दोस्तों बड़े बड़ी company आजकल oil डालने के बाद भी आपका engine गरम होता है तो आपको किसी पे blame नहीं करना है सबसे पहले आपको अपने बहुत सारे जो मैं points बता रहा हूँ इसको चेक करना है अगर आपको दिखता है कि आपका engine oil उस layer से कम है तो उ समय आपको engine oil change कर देना चाहिए या उसको refill करना चाहिए दोस्तों जैसा कि मैं बता रहा हूँ आपको आप image में देख रहे हैं कि गाड़ी की छमता से अधीक load नहीं होना चाहिए कभी कभी हमारे बाइक का 100cc का बाइक है और हम उस पे 200 अबोग का weight लेके चलते हैं तो यह क् वह साफ होना चाहिए और सही तरीके से work करना चाहिए यह छोटी बाते हैं लेकिन आपको इसका बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखना चाहिए जैसा कि दोस्तों मैंने बहुत सारे आपको points बता है कि क्या कारण हो सकते हैं जिस से हमारा bike या car overheat होता है तो आपको यह last मे और मैं एक point बता रहा हूं सार जिस engine में air cooling system होता है जी हाँ जिस engine में air cooling system होता है उसमें overheating का problem ज्यादा होता है जबकि जिसमें water cooling होता है उसमें overheating का problem बहुत ही कम होता है इसमें इसलिए कम होता है क्योंकि इसमें radiator लगा होता है जो बहुत तेजी से हमारे engine को cool करता है दोस दोस्तों थैंक्यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए बेल आइकोन दबा दिए आगे आने वाले वीडियो आपके वेकल के लिए बहुत ही महत्पूर है थैंक्यू सो मच बाइड़